अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए हरे हरे टमाटर। यहाँ पर मैंने आधा किलो टमाटर लिए हैं और इन्हें कट कर लिया है। टमाटरों को कट करने से पहले इन्हें पानी से अच्छी तरह धो लें ताकि इन पर धूल मट्टी जो जमी होती है वो निकल जाए। फ्लेम को ऑन करेंगे, एक बर्तन में पानी डालेंगे और अपने तमाम टमाटर इसमें शामिल कर देंगे। बॉयल आने का वेट करेंगे, जैसे ही बॉयल आ जाए तो इसमें शामिल कर देंगे गुड़। और गुड़ के साथ मैंने यहाँ पर चीनी का भी इस्तेमाल किया है। इस मुरब्बे को हम चना चाट, आलू चने, शकरकंदी बनाते हुए एज आ ड्रेसिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने टू टीस्पून चीनी शामिल की है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हो। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे।
Chilli flakes one tablespoon, लहसुन पाउडर हाफ़ टी स्पून, गरम मसाला half teaspoon, white pepper half teaspoon, black pepper half teaspoon, हल्दी पाउडर थोड़ा सा शामिल करना है और थोड़ा सा ऊपर से खुश्क धनिया शामिल कर देंगे और इसके साथ इसमें जाएगा नमक हाफ़ टेबल स्पून। नमक मैंने शामिल किया था लेकिन रिकॉर्डिंग नहीं हो सकी थी, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। इन्हें मिक्स कर लेंगे और इसके साथ एक नींबू निचोड़ देंगे। तो ये हमारा मुरब्बा रेडी हो गया है। अब हम इसे इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? लिक्विड को हम एज अ ड्रेसिंग इस्तेमाल कर सकते हैं और टमाटर को हम कट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो पानी है इसे मैंने बोतल में डाल के रख दिया है और टमाटर को वैसे ही मैंने फ्रिज में रख दिया, इसे हम कट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो मैं आपको दिखाने के लिए और पिक्चर लेने के लिए बाउल में डाल रही हूँ। रेसिपी को एंजॉय करें और मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।